अभी आपने कहा है इसके बारे में, कि इसका परसों फिर दीजिये, ये बिलकुल नियमों के पृत्वूल है। मैं आपको कहना चाहता हूँ। मैं सुन रहा था, इसलिए हैं हम हास में आए रहे हैं। इसलिए हम हाउस में आए ये काम है सरकार का जबाब दे रहा है और मैंने अथराइज किया है अपनी तरफ से इनको इस बात के लिए करना हम बैठ करके सुन रहा है ये तो बता रहा है कि पूरी इंक्वारी हो रही है और जब पूरी इंक्वारी हो रही है तो वो गया ये हाउ उसमें बता जा रहा है और जो इंक्वारी होती है ये काम करना पुलिस का काम है आप इंटरफेर नहीं कर सकते हैं और जा संबिधान देख लिजिए आप संबिधान देख लिजिए और संबिध देख लिए एक बाद जान लिजिए मुझको तो आस्चर्ज होता हम इतने दिनो से और फिर इस तरह की बात होती है सारे लोगों के एक बात जानना चाहिए संभिधान क्या कहता है आप जब inquiry हो रही है investigation हो रहा है कोई चीद ये उसका अधिकार है और अगर वो गणबर करेगा सरकार की तरफ से डिपार्टमेंट की तरफ से गाइड लाइन यही है कि निश्चित रूप से करना और आप जानते हैं हर बार हम एक एक बात कहते हैं ना हम किसी को फसाते हैं ना हम किसी को बचाते हैं ये काम नहीं है सरकार का ये बात क्यों आप लोग बार बार कर रहे हैं इ आज तक कभी नहीं हुआ जो इस तरह की बात होती है मैं अपने सभी सदस्यों से भी कहूंगा किस तरह से बार-बार आप इस सवाल को पूछिएगा माननु या मुखमनते जब जब जबाब दे दिया गया इंक्वाइरी हो रही है और कहा गया है कि सारी इंक्वाइरी होगी और इंक्वाइरी की रिपोर्ट से आपको मतलब है या इंक्वाइरी की रिपोर्ट कोट में जाएगी और तीन बना हुआ जगा है तो इसको अधिकार है हाँ उसको अधिकार है आप हमको जिरा बताईए तो मान्या मुकमत्री जी आसन की बात भी सुगाए आप सुन रहा था आप सुन रहा था आसन की भी बात सुनी जाए आप एक एक बात जान लिए ये बात किसी भी तरह से मंजूर नहीं है बेहार की राजनिती किसी न किसी बिंदू पर हमेशा ही गर्म रहती है कभी विपक्ष के सवालों को लेकर सियासत गर्म होती है तो कभी सरकार के अंदर ही नेताओं के बयान से सियासत गर्म रहती है लेकिन आज बेहार विधान सभा में वो भी देखने को मिला जो कभी किसी ने नहीं देखा बेहार विधान सभा अध्यक्ष विजय सिनहा और सियम नितिश कुमार के बीच एक मामले को लेकर काफी बहस हुई है रिपोर्ट हाउस में सब में थोटा है रिपोर्ट कोट में जाता है कहीं भी क्राइम होगा वो जाएगा कोट में और कोट पर इंक्वारी करके सजा देगी आपका ये काम नहीं है आप पूछ रहा है जबाब दिया जा रहा है अब आप कहिएगा इसको फिर करेंगे इसका मतलब है सम्विधान का खुलिया मुलंगण कर रहे है इस तरह से नहीं चलेगा आप ही बता दे जैसे चले उसी परे चलाएंगे कौन है जो आप कह रहे है कि आज नहीं इसको दूसरे दिन देगे मैं आसन से संबच्चित सबस्त्रों को करने करने के लिए और आपको मालूम है भी हमने क्या का साथ दिन के अंदर पूरी इंक्वारी करो अभी बीच में जहां जहां दिक्कत हो रही थी स्टी की बैठा कुई उसमें हमने क्या दिर्देश दिया है और फिर हमने डिपार्टमेंट को का और डिपार्टमेंट के माध्यम से हम लोग पूरी मुस्तैदी से लगे है और कहीं भी कोई क्राइम करेगा उसको किसी को बचाने नहीं देंगे हम लोग और ये एक बात अच्छी तरह जान लिए लेकिन इन सब चीजों को ले करके अपने इलाकिय की कोई बात को ले करके ये हाउस का चीज नहीं है ये इंटर्फरेंस नहीं करना चाहिए ये बात हम कह देते हैं और हम तो बैठे सुन रहे थे इसलिए आप इसके बारे में यह नहीं कह सकते हैं कि आज हो गया आप इसके बाद फिर बताईए अरे यह क्या बताएंगे यह तो आपको बताई रहे हैं अगर यह बात हुई है मैं निश्यत रूप से आज भी पूछूँगा डिपार्टमेंट से आज भी मैं पूछूँगा कि इतना तेजी से क्या कोई दिक्कत हुई है मैं इसके इसके बारे में पूरी जाज करूँगा आज हम कोई दे रहा है कि जवाब भी है जब इनकों मौतराइज किये हैं आज हम देखेंगे लेकिन क्रिपा करके इन सब चीजों के बारे में जभादा नहीं करिए यह सब करना अची बात नहीं है तो इसलिए हम इतना ही कहेंगे आगरा करेंगे कि जो चीज जिसका अधिकार है और जो हाउस में कुछ भी पूछ सकते हैं हाउस में जबाद दिया जाता है को लेकिन किसी भी चीज के मामले में वो रिपोर्ट कोट का नहीं है ये स्वारी कोट नहीं है अभी साउस का नहीं है रिपोर्ट कोट में जाता है इसलिए इस बात को अच्छी तरह याद रखिए कि जो चीज बना हुआ है संविधान में जो ब्यवस्था है कौन सा काम किसको कर करना है बहुत ज्यादा निर्धारीं और उस को हिसाप से ही चलना चाहिए और पहली बार हम देख रहे हैं इतने तो से हमको सी यहां पर काम करने का मौका मिल रहा है इह पहली बार हम देख रहे हैं एस तो आज तक लोland कि अगर इसके बारे में कोई भ्रम तो फिर बाच्चित करेंगे हूं कोई भी की लए है किसी क्या मोल है सब चीजों को पूछेंगे ऐसी शृष stihåर सिंदी कभी देखने को मिली हुगी जब मुख्यमंत्री ने अध्यक्ष के निर्णने पर सवाल खड़े किये सीम नितिश कुमार और विधान सभा अध्यक्ष विजय सिनाह के बीच काफी तीखी बहस हुई पंजाब केसरी टीवी के लिए पटना से अभिशे की रिपोर्ट अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद